नमस्कार दोस्तों, TradelikeMBA में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आप सबके लिए basics of stock market in full detail cover करने वाला हूं, जिससे जो नए लोग हैं जिनको Stock Market के बारे में आइडिया नहीं है एंड Stock Market के बारे में जानने की क्यूरियोसिटी होती है, उनके लिए ये वीडियो बहुत अच्छी और उनको बहुत इन्फॉर्मेटिव लगेगी। ये वीडियो लेक्चर सीरीज़ पूरा फ्री है एंड इसमें जो कॉन्सेप्ट्स मैंने बताए हैं वो कई लोग आपको पेड कोर्सेज में बताते होंगे, बट अगर आप वीडियो को देखेंगे तो आपको Stock Market के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज हो जाएगी। वैसे मैंने Basics of Stock Market पर एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना रखी है, बट वो इंग्लिश में है। Although I am more comfortable in English as it comes naturally to me, but इस वीडियो को मैं हिंदी में बना रहा हूँ क्योंकि Stock Market और इन जनरल Finance को समझने के लिए काफ़ी कॉम्प्लेक्स टर्म्स या कहें जार्गन्स का मतलब समझना पड़ता है एंड इंग्लिश की डेफिनेशन से लोगों को इन डेप्थ क्लैरिटी नहीं हो पाती। तो हिंदी में वीडियो बनाने के दो फ़ायदे हैं। पहला कि लोगों को जल्दी समझ में भी आता है, सिंस काफ़ी लोगों की मदर टंग हिंदी है। एंड दूसरा, जब हिंदी में आपको कोई कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करता है तो आप उसको ज़्यादा दिनों तक याद भी रख पाते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं आगे का डिस्कशन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम क्या-क्या कवर करेंगे इस वीडियो में। स्टार्टिंग में मैं आपको थोड़ा सा अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में बताऊंगा, सो दैट जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं आप सबको, जो भी इस वीडियो का कंटेंट होगा उसकी ऑथेंटिसिटी रहे। एंड ऐसे बहुत सारे ट्रेनर्स हैं यूट्यूब पर जिनकी Finance में कोई प्रॉपर क्वालिफिकेशन भी नहीं है, बट स्टिल वो आपको Stock Market के बारे में सुपरफिशियल नॉलेज देते रहते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि इस वीडियो का पर्पस क्या है एंड क्यों लोगों के मन में Stock Market का एक मिसकंसेप्शन बना हुआ है। एंड मैं कोशिश करूंगा कि वो misconception proper knowledge and guidance के साथ ख़त्म हो सके। इसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारे Finance प्रोफेशनल्स हैं, जो बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट बैंक्स में काम करते हैं एंड करोड़ों का पोर्टफोलियो हैंडल करते हैं, वो इतने फाइनेंशियल जार्गन्स या कह लें कि कॉम्प्लेक्स टर्म्स का यूज़ क्यों करते हैं, उसके पीछे का पर्पस क्या रहता है। इसके बाद में वीडियो में हम देखेंगे कि क्यों आपको अपने करियर में सेव करके इन्वेस्ट करना चाहिए, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है एंड आपके पास एज अ रिटेल इन्वेस्टर कौन से ऑप्शंस हैं जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ हम Stock Market के बारे में भी सीखते हुए आगे चलते जाएंगे एंड समझेंगे कि Stock Market क्या है, कैसे वर्क करता है, FIIs and DIIs का क्या रोल होता है, सेबी का क्या रोल होता है, कितने टाइप्स ऑफ इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स होते हैं। लास्ट के दो पार्ट आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करने चाहिए, क्योंकि मैं बताऊंगा आपको क्यों आपको कभी भी आईपीओ में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए एंड क्यों आपको बिना प्रॉपर स्टॉक वैल्यूएशन की नॉलेज के बगैर राकेश झुनझुनवाला जैसे ultra high net worth individuals के पोर्टफोलियो के शेयर्स ब्लाइंडली कभी भी नहीं खरीदने चाहिए।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कशन अपना स्टार्ट करते हैं। अगर मेरी एजुकेशनल बैकग्राउंड की बात करें तो मेरी एजुकेशन India के best MBA college for finance IIM Calcutta से हुई है। आईआईटी और IIM का नाम India में वैसे ही काफ़ी फेमस है एंड काफ़ी लोग इसके बारे में जानते भी हैं। बट स्टिल अगर आपको IIM के बारे में नहीं पता तो IIM Indian Institute of Management है एंड कैलकाटा में India का सबसे पहला IIM खुला था एंड इस कॉलेज की Finance की टीचिंग की लेगेसी रही है एंड इसको Finance कैंपस के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ के Finance के प्रोफेसर्स India के बेस्ट Finance प्रोफेसर्स हैं एंड आप चाहें तो IIM Calcutta के बारे में गूगल करके कॉलेज की लेगेसी के बारे में फर्दर डिटेल्स भी जान सकते हैं। I have more than six plus years of trading experience and stock market में मैं अपनी पढ़ी हुई नॉलेज एंड थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके ऑलमोस्ट सारे investment tools and how to leverage them to make profits सब सीख लिए हैं। मैंने अपनी LIVE Trading की वीडियोस भी अपने चैनल पर रेगुलरली पब्लिश करता रहता हूँ एंड उन ट्रेड्स के पीछे लिए हुए लॉजिक भी एक्सप्लेन करता हूँ। आपको अगर मेरी ट्रेडिंग की वीडियोस देखनी है तो आप मेरी LIVE Trading Videos की Playlist भी देख सकते हैं। Last but not the least, इस चैनल का मिशन है कि आपको financial knowledge with in depth clarity जो MBA क्लासेस में बताई जाती हैं after taking a loan of twenty to twenty five lakhs आप तक फ्री में पहुँच जाए। काफ़ी सारे लोगों को प्रॉपर फाइनेंशियल नॉलेज नहीं होती एंड इवन स्कूल्स या कॉलेजेस में हमें one of the most important things in life जो कि फाइनेंशियल प्लानिंग है उसके बारे में कभी भी बताया नहीं जाता है। इस वीडियो का पर्पस मैंने ब्रीफ में पहले ही बता दिया था, बट यहाँ मैं थोड़ा सा इलेबोरेट करना चाहूँगा। Stock Market के बारे में लेकर लोगों के दिमाग में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं, उसको प्रॉपर एजुकेशन के साथ इस वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा, काफ़ी डिटेल में समझाऊँगा। Finance की दुनिया में बहुत सारे कॉम्प्लेक्स टर्म्स हैं जिनको हम जार्गन्स बोलते हैं। मैं ट्राई करूँगा कि आपको ये सारे टर्म्स सिंपल लैंग्वेज में समझ आएँ, क्योंकि ये सारे टर्म्स बस सुनने में डिफ़िकल्ट लगते हैं बट एक्चुअल में बहुत ही सिंपल हैं। इसको समझने के लिए बस common sense and simple maths की अंडरस्टैंडिंग चाहिए। Stock Market की इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग से पहले हमें समझना पड़ेगा कि बेसिक मार्केट इकोसिस्टम क्या होता है एंड कैसे वर्क करता है, जो मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लास्ट में मैं ये बोलना चाहूँगा कि हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, but please do watch it till the end, as ये वीडियो आपकी लाइफ का सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकता है towards financial independence in life. तो सबसे पहला और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि Finance फील्ड में इतने कॉम्प्लेक्स जार्गन क्यों यूज़ होते हैं, क्यों काफ़ी बेसिक और सिंपल से कॉन्सेप्ट्स का भी काफ़ी कॉम्प्लेक्स नाम दिए हुए हैं।
तो इसका सबसे पहला रीज़न तो ये है कि जो Finance फील्ड में जॉब करते हैं on a day to day basis in investment banks या फिर हो गए रिटेल बैंक्स या इंश्योरेंस कंपनीज एटसेट्रा, इनके पास आपस में अंडरस्टैंडिंग काफ़ी क्विक होती है एंड इससे कॉर्पोरेट डिसीजन लेने में काफ़ी इजी हो जाती है, क्योंकि सिंस ये लोग आपस में फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स डिस्कस कर रहे होते हैं, हेंस म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए इन्हें हर छोटी सी बात या हर छोटा सा कॉन्सेप्ट एक दूसरे को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट इसका एक ड्रॉबैक ये है कि they do it too much, literally too much, बहुत ज़्यादा ये जार्गन्स यूज़ करते हैं। आई मीन इवन एक सिंपल सी चीज़ लाइक कैश इन हैंड, यानी कि बोले हम कि नगद पैसे, आइदर विद यू और in your bank account is known as liquidity. Liquidity word पहली बार सुनने में काफ़ी कॉम्प्लेक्स सा लगता है, बट इसका मीनिंग काफ़ी सिंपल है। ऐसे ही बहुत सारे वर्ड्स हैं Finance में जो सुनने में बहुत ही बड़े एंड कॉम्प्लेक्स लगते हैं, बट एक्चुअल में बहुत ही ईजी और कॉमन सेंस लगाने वाले वर्ड्स हैं। दूसरा रीज़न इतने कॉम्प्लेक्स वर्ड्स यूज़ करने का ये है कि Finance प्रोफेशनल्स जो बड़े-बड़े investment banks on Wall Street in New York में काम करते हैं, ये नहीं चाहते कि आपको Finance एंड मार्केट्स के बारे में समझ में आए। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रहा, ये 2015 की बेस्ट पिक्चर के लिए Oscar award nominee movie the big short कह रही है। ये देखिए इस मूवी का एक छोटा सा क्लिप।
Mortgage-backed securities, subprime loans, tranches. It's pretty confusing, right? Does it make you feel bored or stupid? Well, it's supposed to. Wall Street loves to use confusing terms to make you think only they can do what they do. Or even better, for you just to leave them the fuck alone.
तो चलिए ऑन अ लाइटर नोट हमने ये तो समझ लिया कि Finance की वर्ल्ड जार्गन से क्यों भरा हुआ है। अब ये समझने की कोशिश करते हैं कि Stock Market का सबसे बड़ा मिथ क्या है। ऑल्दो आपने ये गेस कर ही लिया होगा, सबसे बड़ा मिथ है is that investing in Stock Market is gambling, ये जुए के बराबर है। Stock Market में पैसा लगाना एक जुआ खेलने के बराबर है, ये एक मिसकंसेप्शन है, ये एक बिल्कुल रॉन्ग थिंकिंग है। एंड लेट्स सी कि Stock Market एंड एक कसिनो में क्या डिफरेंस होता है। अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखें जो last 40 years of Stock Market की हिस्ट्री को बताता है, after economic liberalisation in 1991 Stock Market bullish signs दिखाने लग गया। लिबरलाइजेशन से पहले India में बिजनेसेस केवल लोकल बिजनेसेस होते थे एंड हर कॉर्पोरेट डिसीजन के लिए गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता था, इसलिए बिजनेसेस को भी इतना फ़ायदा नहीं होता था एंड Stock Market भी एक रेंज में ही रहता था। उस टाइम जो ultra high net worth individuals होते थे, जिनके पास काफ़ी सारा पैसा होता था, वो बेरिश होते थे, यानी Stock Market को शॉर्ट करके जल्दी से नीचे ले आते थे एंड ये उनके लिए क्विक प्रॉफिट बनाने का एक ज़रिया सा बन गया। आफ्टर 1991 जो कि यहाँ पर आप इस चार्ट में देख सकते हैं अराउंड दिस टाइम कंपनीज धीरे धीरे प्रॉफिट्स कमाने लगी एंड Stock Market भी बुलिश होता गया, यानी ऊपर की तरफ चलता गया। इन 1992 आप इस पॉइंट को देखिए, ये जो स्ट्रॉन्ग बुलिश साइन दिख रहा है ये हर्षद मेहता की स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन की वजह से हुआ था एंड स्टॉक मार्केट अराउंड 1000 से 4000 तक चला गया था। एंड जैसे ही स्कैम की न्यूज़ आई इन पब्लिक, मार्केट काफ़ी फ्री फॉल में नीचे की डायरेक्शन की ओर में चला गया था। इसके बाद मार्केट काफ़ी रेंज में रहा था। इसके बाद अगर आप नोट करें तो इन 1997-99 में टेक बूम आया था एंड मार्केट में जिसमें ये सोचा जा रहा था कि टेक स्टॉक्स ही मार्केट को ऊपर की डायरेक्शन में लेकर जाएंगे, बट इन 2001 मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन आया after dot com bubble, but still market बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गया। फिर 2003 से लेकर 2007 के एंड तक मार्केट बहुत ही ज़्यादा बढ़ता रहा because foreign banks Indian markets में काफ़ी ज़्यादा पैसा लगाने लगे एंड बॉन्ड मार्केट्स में mortgage backed security on housing market को लेकर एक बबल क्रिएट हो गया था। इसकी ज़्यादा टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाते हम क्योंकि basics of stock market video के लिए ये टर्म्स काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं। एंड सिमिलरली इन शॉर्ट अगर आप ट्रेंड देखें तो stock market after a small correction in a long run हमेशा ही ऊपर की डायरेक्शन में गया है। इतने सारे ट्रैजिक न्यूज़ एंड इंसिडेंट्स हो गए स्टॉक मार्केट में, मल्टीपल स्कैम्स, 2004 में आई सुनामी, 2008 में financial crisis, Trump election, Brexit और recently corona virus. But still stock market ऊपर की तरफ बढ़ता आया है एंड ये ट्रेंड आगे भी कंटिन्यूड रहेगा, चलता रहेगा क्योंकि India एक डेवलपिंग इकोनॉमी है एंड India में highest percentage of talented young population है जो आने वाले नेक्स्ट पाँच से दस साल में India की इकोनॉमिक ग्रोथ का क्रिटिकल हिस्सा रहने वाले हैं। वन लास्ट इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ ये बताना चाहूँगा कि किसी भी कंट्री का इकोनॉमिक ग्रोथ जल्दी से अच्छा तब हो सकता है जब उस कंट्री में फॉरेन इन्वेस्टमेंट यानी FDI आए। FDI आने से लोकल पॉपुलेशन को जॉब्स मिलती है, गवर्नमेंट को टैक्स मिलता है एंड लोकल बिजनेसेस के पास बड़े कंपनीज के साथ बिजनेस करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। इसलिए आने वाले पाँच से दस साल में FDI इन्वेस्टमेंट का आउटलुक टुवर्ड्स India काफ़ी पॉजिटिव है एंड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सेंसेक्स जो अभी करंटली 46,000 के आसपास है वो 55 से 60,000 भी पहुंच सकता है in the next five to ten years. तो दोस्तों, हमने अब तक सीखा कि स्टॉक मार्केट कसीनो में होने वाली गैम्बलिंग नहीं है एंड लॉजिक एंड पेशेंस के साथ स्टॉक मार्केट को स्टडी किया जा सकता है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्यों हर इंसान को अपनी पर्सनल कैपेसिटी में सेव करके इन्वेस्ट करना चाहिए। हम समझेंगे कि पावर ऑफ कंपाउंडिंग क्या होती है एंड कैसे अगर आप ऐसे एसेट्स में इन्वेस्ट करेंगे जो आपको 12 टू 15% रिटर्न हर साल दे तो over the long period of time आपकी वेल्थ बहुत ज़्यादा हो सकती है।
तो चलिए एक छोटी सी कैलकुलेशन करते हैं। मान लीजिए कि आपकी अभी currently salary sixty thousand rupees per month है, जिसे एक अच्छी सैलरी माना जाता है India में। इसमें से हम कैलकुलेशन की सिंप्लिसिटी के लिए मान लेते हैं कि तीस हज़ार रुपये पर मंथ वेरियस खर्चे में चले जाते हैं। तो इसके बाद पर मंथ हमारी सेविंग्स हुई करीब तीस हज़ार रुपये। कुछ और अजम्पशंस हम करते हैं इस कैलकुलेशन के लिए। हम अज्यूम कर रहे हैं कि आपकी सैलरी हाइक टेन परसेंट होगा पर ईयर एंड इन्फ्लेशन भी सेवन परसेंट पर ईयर से बढ़ रहा है। सिंस India एक डेवलपिंग इकोनॉमी है तो सेवन परसेंट इन्फ्लेशन रेट एक रीज़नेबल अजम्पशन है India के कॉन्टेक्स्ट में। तो आइए देखते हैं कि अगर आप अगले नेक्स्ट पच्चीस साल तक अपनी तीस हज़ार रुपये पर महीने की सेविंग्स को इन्वेस्ट करेंगे और अगर नहीं करेंगे तो क्या डिफरेंस रहता है। तो दोस्तों, मैंने यहाँ एक एक्सेल कैलकुलेशन करी है ताकि दोनों सिनेरियो में डिफरेंस दिखा सकूँ। पहले सिनेरियो में हम अज्यूम कर रहे हैं कि हमारी जो थर्टी थाउजेंड की सेविंग्स है उसको हम कहीं भी इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं एंड हर साल बैंक में ही रख रहे हैं। अब आप बोलेंगे कि बैंक में फिक्स डिपॉजिट में भी तो इंटरेस्ट मिलता होगा। तो दोस्तों, हमने पहले अज्यूम किया था कि हमारी इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई दर भी सेवन परसेंट पर एनम रहेगी, यानी सेवन परसेंट पर ईयर से बढ़ती रहेगी एंड फिक्स डिपॉजिट में भी हमें छः से सात परसेंट का ही रिटर्न मिलता है। तो नेट नेट में देखें तो हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा एंड इसलिए हम अपनी कैलकुलेशन में उसको इग्नोर कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप बॉटम ऑफ द टेबल देखें तो रिजल्ट आपके सामने है। आफ्टर 25 इयर्स आपके पास 4.8 करोड़ की सेविंग्स यानी कैश होगा। अगर आप हर महीने तीस हज़ार रुपये को सेव करेंगे एंड कहीं भी इन्वेस्ट नहीं करेंगे, सिर्फ अपने बैंक अकाउंट में रखते रहेंगे तो। अब दूसरा सिनेरियो हम देखते हैं जब आप हर साल अपनी सेविंग्स को ऐसे किसी एसेट में इन्वेस्ट करते हैं जो आपको पंद्रह परसेंट पर ईयर का रिटर्न दे रही है। आप इस रिटर्न को हर साल री इन्वेस्ट अगर करें तो 25 साल बाद आपकी वेल्थ 19.4 करोड़ हो जाएगी। ये बात आप बॉटम ऑफ द टेबल भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, डिफरेंस आपके सामने है। आप अगर किसी अच्छे एसेट में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका रिटर्न अप्रॉक्सीमेटली चार गुना ज़्यादा हो सकता है। एंड हमने ये अभी एक एग्जांपल के थ्रू देख भी लिया कि 4.8 करोड़ अगर आप कभी भी इन्वेस्ट नहीं करते हैं किसी भी एसेट में, ये अप्रॉक्सीमेटली 5 करोड़ की सेविंग्स है। और अगर आप ऐसे एसेट्स में इन्वेस्ट करते हैं जहाँ पर आपको 15% का एनुअल रिटर्न मिलेगा तो अप्रॉक्सीमेटली 20 करोड़, तो 5 करोड़ से सीधा 20 करोड़, बिल्कुल ही चार गुना का फ़र्क है आपकी वेल्थ में ओवर द पीरियड ऑफ अगले 25 इयर्स। नाउ सबसे बड़ा क्वेश्चन हमारे दिमाग में अब ये आना चाहिए कि ये कंसिस्टेंटली 15% पर ईयर का रिटर्न जनरेट करने वाला एसेट कौन सा है एंड इसमें इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए हम आगे देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से एसेट्स हैं जिनमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड उससे आपको कितना रिटर्न हर साल मिल सकता है। So where can you invest?
देखिए, ऐसे तो काफ़ी सारी जगह आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, but as a retail investor आपके पास जनरली फोर एसेट क्लासेस हैं जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे पहला है फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स, जैसे कि बैंक्स के fixed deposits, government bonds etcetera. Equity stock market में अच्छे कंपनी के शेयर्स, एक अच्छी जगह पर रियल एस्टेट, प्रेशियस कमोडिटीज़ जैसे कि गोल्ड, सिल्वर एटसेट्रा। तो चलिए वन बाय वन इन सबको एक्सप्लोर करते हैं एंड इनके बारे में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन ये है कि हम बैंक्स के फिक्स्ड डिपॉजिट्स या गवर्नमेंट का कोई बॉन्ड खरीद लें। ये सारी चीज़ें फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आती हैं। फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स हमारे पास चार टाइप्स के होते हैं: fixed deposits in banks, bonds issued by government of India, bonds issued by government की बॉडीज़ जैसे कि NHAI, bonds issued by corporate companies. जी हाँ दोस्तों, कॉर्पोरेट कंपनीज भी अपने बॉन्ड्स इशू करती हैं एंड ये सब बॉन्ड मार्केट या फिर कह लें कि मनी मार्केट में ट्रेड होती हैं। फिक्स्ड डिपॉजिट्स तो आपको सबको पता है कि हर बैंक प्रोवाइड करता है एंड डिपेंडिंग अपॉन कि आपके पास कौन सा बैंक है एंड आप कितने दिन के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट्स का रेट ऑफ रिटर्न छः परसेंट से लेकर आठ परसेंट तक रहता है। अगर आपको बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना है तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं। आप किसी डेट म्यूचुअल फंड में अपना पैसा लगा सकते हैं या फिर अपने ट्रेडिंग टर्मिनल से कुछ बॉन्ड्स खरीद सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका स्टॉक ब्रोकर कौन सा है। अच्छा, ये बात तो हो गई रिटर्न की। अब चलिए जान लेते हैं कि फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में कितना रिस्क रहता है। तो फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में वेरी लिटिल और कह लें कि ज़ीरो रिस्क होता है, क्योंकि फ्लक्चुएशन इन रेट बहुत ही कम होते हैं फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में, तो आपका पैसा सेफ रहता है, बट उसके लिए आपको रिटर्न भी काफ़ी कम मिलता है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर एक छोटी सी बात और बताना चाहूँगा कि यूजुअली आपका रिस्क और rate of return directly proportional होते हैं कि आप जितना रिस्की इन्वेस्टमेंट करेंगे यूजुअली उतना ही ज़्यादा चांसेस हैं आपको रिटर्न मिलने के, और जिस इंस्ट्रूमेंट्स में या जिस एसेट्स में आप कम रिस्क लेते हैं उसका रिटर्न भी उसी हिसाब से कम मिलता है आपको। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि इक्विटी स्टॉक मार्केट और more commonly known as stock market in India. Stock market में अगर आप अच्छे स्टॉक्स में पैसा लगाएं तो आप इजीली फिक्स्ड डिपॉजिट्स या बॉन्ड से मिलने वाले रिटर्न्स को बीट कर सकते हैं। अगर हम स्टॉक मार्केट के लार्ज कैप का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट देखें, जिसे हम सी ए जी आर भी बोलते हैं, तो वो 20 से 25 परसेंट का रिटर्न हर साल दिया है उन स्टॉक्स ने पिछले 20 सालों में। स्टॉक्स जैसे Infosys, Reliance and Kotak Mahindra bank stock market में पिछले 25 सालों के फास्टेस्ट वेल्थ क्रिएटर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि स्टॉक मार्केट को सही से समझा जाए एंड नॉलेज और लॉजिक के साथ इन्वेस्ट किया जाए तो इसका पोटेंशियल कितना ज़्यादा है। एंड स्टॉक मार्केट ही एक ऐसा इन्वेस्टमेंट टूल है जो इन्वेस्टमेंट को बीट कर सकता है and over the long period of time.
तो चलिए अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि Stock Markets के दो पार्ट्स होते हैं, पहला प्राइमरी मार्केट और दूसरा सेकेंडरी मार्केट। प्राइमरी मार्केट में कंपनीज के शेयर्स पहली बार इंट्रोड्यूस होते हैं आईपीओ के थ्रू। आईपीओ और इसका फुल फॉर्म है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के थ्रू एक प्राइवेट कंपनी Stock Market में अपने कुछ शेयर्स कॉमन पब्लिक के लिए ओपन करती हैं। आईपीओ के बारे में इस वीडियो में मैं आगे डिटेल में डिस्कस करूंगा एंड ये भी बताऊंगा कि आईपीओ में आपको इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सेकेंडरी मार्केट वो मार्केट है जहां नॉर्मल ट्रेडिंग होती है on a day to day basis. Primary market और सेकेंडरी मार्केट को आसानी से समझने के लिए अज्यूम करिए कि गवर्नमेंट ने कुछ लैंड एक नए एरिया में बेचने के लिए रखी है। इस प्रोसेस में गवर्नमेंट एक बिडिंग और अलॉटमेंट प्रोसीजर होता है एंड जिन लोगों को ये लैंड अलॉट हुआ है वो सिमिलर है हमारा आईपीओ यानी प्राइमरी मार्केट। अब आगे अज्यूम करिए कि जिस ओनर को लैंड एलोकेट हुआ है अब वो आगे किसी भी इंटरेस्टेड बायर को अपना लैंड बेच सकता है, जस्ट लाइक ट्रेडिंग। तो ये जो लैंड का ट्रेड हुआ वो सिमिलर थी हमारे सेकेंडरी मार्केट में होने वाली ट्रेडिंग, जहां पर इंटरेस्टेड सेलर्स इंटरेस्टेड बायर्स को अपना शेयर्स बेच सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि Stock Market की टाइमिंग्स क्या हैं India में। Stock Market के नॉर्मल ट्रेडिंग आवर्स मॉर्निंग में नौ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के आफ्टरनून में तीन बजकर तीस मिनट तक होते हैं। आप मॉर्निंग में नौ बजे से लेकर नौ बजकर सात मिनट तक मार्केट में ऑर्डर्स प्लेस कर सकते हैं। जब भी मार्केट में गैप अप या गैप डाउन होता है तो बड़े प्लेयर्स जैसे FIIs, DIIs काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बाय और सेल ऑर्डर्स डालते हैं, जिससे गैप अप या गैप डाउन जैसी सिचुएशन क्रिएट होती है। मॉर्निंग में नौ बजकर आठ मिनट से लेकर के नौ बजकर पंद्रह मिनट तक मार्केट में जो ऑर्डर्स पहले प्लेस किए हुए थे उनका ऑर्डर मैचिंग होता है, यानी बायर्स एंड सेलर्स को मैच करते हैं। एंड एट लास्ट नौ बजकर पंद्रह मिनट पर मार्केट प्राइसेस रिवील होते हैं एंड नॉर्मल ट्रेडिंग शुरू हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि नौ बजकर सात मिनट से लेकर के नौ बजकर आठ मिनट के बीच में क्या होता है, क्योंकि ये एक मिनट हमने डिस्कस नहीं किया। तो इस टाइम के बीच में रैंडम टाइम चल रहा होता है मार्केट में। इसका मतलब ये है कि मार्केट में कभी भी इस एक मिनट के बीच में Stock Market में जो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, एनएसई या बीएसई, ये मार्केट ऑर्डर्स एक्सेप्ट करना बंद कर देंगे कभी भी इस एक मिनट के बीच में, एंड फिर ऑर्डर मैचिंग का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो अब Stock Market के बारे में थोड़ा सा जान लेने के बाद हम डिस्कस करते हैं कि रियल एस्टेट में कितने टाइप्स के इन्वेस्टमेंट हो सकते हैं एंड उनसे क्या-क्या रिटर्न एक्सपेक्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कैपिटल रिक्वायरमेंट की एक साथ ज़रूरत पड़ती है, जितना नॉर्मली एक रिटेल इन्वेस्टर के पास नहीं होता। And in most cases real estate buy करने के लिए लोगों को लोन लेना पड़ता है। लैंड एक स्केर्स कमोडिटी है एंड आज नहीं तो कल लैंड के प्राइसेस ऊपर नहीं जाए तो एटलीस्ट नीचे बिल्कुल नहीं जाते, स्टेबल रहते हैं। तो इसलिए लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए रियल स्टेट में लैंड में इन्वेस्टमेंट करना एक गुड इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है। रियल स्टेट बाय करने के दो ऑप्शंस होते हैं, पर्सनल प्रॉपर्टी और commercial property. Sources of income real estate में इन्वेस्ट करने से भी दो होते हैं, जो कि हैं कैपिटल अप्रिसिएशन और रेंटल इनकम, अगर वो कमर्शियल प्रॉपर्टी है तो। बट रियल स्टेट में इन्वेस्ट करने के कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज़ होती हैं, कुछ कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शनल प्रोसीजर होते हैं, लीगल वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होता है, पेमेंट स्ट्रक्चर बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। तो ऑल्दो रियल स्टेट एक गुड प्रीमियम लोकेशन पे अच्छे रिटर्न्स देती है, but on average real estate का रिटर्न Stock Market के रिटर्न के कंपैरिजन में थोड़ा कम होता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कमोडिटीज़। कमोडिटीज़ में सबसे पॉपुलर एंड अच्छे investment tools gold and silver होते हैं। गोल्ड एंड सिल्वर का return approximately seven to eight percent रहा है in the last twenty years, but इसमें एक रिस्क है कि कमोडिटी प्राइसेस साइकिल्स में फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो इससे एक ऐसा सिनेरियो भी पॉसिबल है कि जब आपने गोल्ड हाई प्राइस पर बाय कर लिया एंड कुछ टाइम बाद गोल्ड आपकी बाय प्राइस से नीचे ट्रेड कर रहा होगा। गोल्ड एंड सिल्वर का एक सिक्योरिटी कंसर्न भी आ जाता है अगर आप अपने गोल्ड ज्वेलरी को घर में रखते हैं। अब एक सिनेरियो ये भी पॉसिबल है कि आप अपने गोल्ड ज्वेलरी को बैंक लॉकर में रखें, बट इन माय ओपिनियन वो एक अच्छा डिसीजन नहीं होगा क्योंकि आपको बैंक लॉकर फ़ी देनी पड़ती है एंड आपको ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट मिलता है। बैंक लॉकर में गोल्ड रखने से अच्छा है कि आप अपने बैंक में उतने ही पैसे का फिक्स डिपॉजिट करवा लें, इससे आपको एटलीस्ट इंटरेस्ट मिलता रहेगा अपने डिपॉजिट मनी पर। तो फाइनली हमारे सामने एक क्वेश्चन आता है कि हम एक स्मार्ट रिटेल इन्वेस्टर की तरह कैसे और कहाँ इन्वेस्ट करें। तो एक स्मार्ट इन्वेस्टमेंट के लिए ऑल फोर एसेट क्लासेस में इन्वेस्ट करना होगा। दैट इज़ आपको पोर्टफोलियो का थोड़ा-थोड़ा पैसा हर जगह, यानी fix deposit, stock market, gold and real estate में होना चाहिए। एंड इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि आपका पोर्टफोलियो हमेशा हेज रहेगा एंड आपका डाउनसाइड रिस्क बहुत कम रहेगा। In case of any black swan event, जैसे कि 2008 में आई फाइनेंशियल क्राइसिस या फिर 2020 में कोविड नाइन्टीन मार्केट क्रैश जैसे सिनेरियो के टाइम आपका पोर्टफोलियो में काफ़ी कम लॉस रहेगा। इस सिनेरियो को आप नीचे चार्ट में भी देख सकते हैं। जब 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था तब ऑल्दो Stock Market काफ़ी नीचे चला गया था, बट गोल्ड एंड बॉन्ड्स पर कोई भी इफेक्ट नहीं रहा था। इनफैक्ट वो थोड़े से ऊपर ही चले गए थे। सिमिलरली अगर आप 2020 में कोविड नाइन्टीन मार्केट क्रैश को ऑब्जर्व करें तो यहाँ पर Stock Market काफ़ी नीचे आ गया था। ऑल्दो Stock Market में काफ़ी क्विकली रिकवरी देखने को मिली, बट जो गोल्ड एंड बॉन्ड के प्राइसेस हैं वो काफ़ी ऊपर चले गए थे।
तो दोस्तों, यही फ़ायदा होता है अपने पोर्टफोलियो में कुछ part golds and bonds invest करने से आपको कंसिस्टेंट रिटर्न भी मिलता रहेगा एंड आपका पोर्टफोलियो हमेशा हेज रहेगा in case of severe black swan event, जिससे Stock Market क्रैश जैसी संभावना हो जाए। तो चलिए बेसिक Stock Market इकोसिस्टम को समझने के बाद हम Stock Market को इन डेप्थ में समझते हैं। तो what is stock market essentially? Stock market theoretically आपके लोकल जनरल स्टोर या किराना स्टोर की तरह काम करता है। बस फ़र्क ये होता है कि किराना store brick and mortar form में सीमेंट और ईंट का बना होता है एंड Stock Market एक डिजिटल दुकान है जहाँ पर आप शेयर्स खरीद और बेच सकते हैं। जैसे आपको स्नैक्स का सामान जनरल स्टोर के स्नैक्स सेक्शन में मिलता है, वैसे ही Stock Market में दो मेजर शॉप्स और राधा स्टॉक एक्सचेंज होते हैं, जिसे हम एनएसई और बीएसई बोलते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको टीसीएस के शेयर्स खरीदने हैं तो आप केवल एनएसई या बीएसई से ही टीसीएस के शेयर्स खरीद सकते हैं। Stock Market में NSE and BSE stock exchanges हैं एंड यहाँ सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग होती है। India में कुछ और भी स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, जैसे कि Bangalore stock exchange, Madras stock exchange and Kolkata stock exchange, but यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम्स बहुत ही कम होती है, इसलिए हम आगे के डिस्कशन में इनको इग्नोर करेंगे। Stock Market में बहुत सारे different types of stock market participants होते हैं जो डे टू डे बेसिस पर Stock Market में पैसा लगाते हैं। अब हम इनको एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि कौन-कौन से मार्केट पार्टिसिपेंट्स होते हैं Stock Market में एंड इनका क्या-क्या रोल रहता है। सबसे पहले आते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर्स, जैसे कि आप और मैं, जो इंडिविजुअल मार्केट पार्टिसिपेंट्स होते हैं एंड अपनी पर्सनल सेविंग्स Stock Market में लगाते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे NRI and overseas citizens of India, जो India में करंटली नहीं रहते हैं but still Indian stock market में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू इंडियन लॉ, एक इंडियन सिटीजन को साल में 182 आउट ऑफ 365 डेज India में रहना होता है, एल्स वो लोग एनआरआई या ओसीआई की कैटेगरी में आ जाते हैं। इससे Stock Market में इन्वेस्टमेंट करने से तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, but at the end of the year tax payment structure इनके लिए थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है for NRI and OCI citizens. Next आते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और more commonly known as DIIs. DII Indian origin के बड़े कंपनीज होते हैं जो Stock Market में पैसा लगाते हैं। LIC and UTI DIIs के कुछ एग्जांपल्स हैं। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और more commonly known as FIIs. FIIs foreign investment banks और हेज फंड्स होते हैं जो Stock Market में पैसा लगाते हैं। Citi bank, Morgan Stanley, Goldman Sachs कुछ बड़े FIIs के नाम हैं।
इंडियन Stock Market में F I Is and D I Is biggest player हैं मार्केट में, जिसके बारे में हम आगे वीडियो में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारे आते हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनीज और more commonly known as mutual funds. Mutual funds के बारे में यूजुअली काफ़ी लोगों को आइडिया भी रहता है, बट फिर भी हम आगे इस वीडियो में म्यूचुअल फंड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। म्यूचुअल फंड्स के कुछ एग्जांपल्स हैं, जैसे कि Axis bank mutual fund, S B I mutual fund, H D F C M C etcetera. तो चलिए अभी हमने basic market ecosystem and different types of stock market participants को देखा। अब हम आगे समझने की कोशिश करते हैं कि 15 most commonly used terminologies stock market में कौन सी होती हैं एंड इनको समझते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि बुल मार्केट किसको बोलते हैं। जब भी मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में जाता है देन हम उसको बुल मार्केट बोलते हैं या फिर बोलते हैं कि मार्केट बुलिश साइंस दिखा रहा है। बियर मार्केट सिमिलरली जब मार्केट नीचे की डायरेक्शन में थोड़े टाइम तक चला जाता है तब हम उसको बियर मार्केट बोलते हैं। आप जैसा साइड में बनी पिक्चर को अगर देखें तो बुल और बियर मार्केट के नाम का ओरिजिन इनके वे ऑफ अटैक करने के ऊपर पड़ा है। फॉर एग्जांपल, जैसे कि बुल अपने सींग से हमेशा ऊपर की ओर अटैक करता है, इसीलिए जब भी Stock Market ऊपर की ओर जाता है तो उसको बुल मार्केट बोलते हैं। सिमिलरली एक बेयर हमेशा अपने पंजे से नीचे की ओर अटैक करता है, इसीलिए जब भी Stock Market नीचे जाता है उसको बियर मार्केट बोलते हैं। ट्रेंड हमारे दो टाइप के होते हैं, up trend and down trend. Up trend हम उसको बोलते हैं जब Stock Market कंसिस्टेंटली ऊपर की डायरेक्शन में थोड़े लंबे ड्यूरेशन के लिए बढ़ता जाए। जब भी ऐसा सिनेरियो होता है तब market higher highs and higher lows बनाता है। ऐसा इसलिए होता है कि Stock Market कंसिस्टेंटली एक डायरेक्शन में नहीं बढ़ता, बीच-बीच में प्रॉफिट बुकिंग या फिर बोले तो थोड़ा सा करेक्शन भी आता है। सिमिलरली डाउन ट्रेंड के टाइम कोई स्टॉक कंसिस्टेंटली नीचे की डायरेक्शन में नहीं चलता जाता एंड लोअर लो और लोअर हाई बनाता हुआ चलता जाता है। Face value of the stock एक पर्टिकुलर स्टॉक का फिक्स्ड डिनोमिनेशन बताता है। फेस वैल्यू जब शेयर्स इशू होते हैं उस टाइम डिटरमाइन किया जाता है एंड डिफरेंट कॉर्पोरेट डिसीजन में उसका यूज़ होता है। फेस वैल्यू का सिग्निफिकेंस एक पर्टिकुलर कंपनी का वैल्यूएशन करते टाइम आती है एंड अलग-अलग फाइनेंशियल रेशियोज़ को कैलकुलेट करने में भी फेस वैल्यू का काम पड़ता है। ट्रेडिंग के पर्पज़ से फेस वैल्यू का ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं है, but usually long term investors के काम आता है, जिसकी डिटेल्स मैं फर्दर किसी अलग वीडियो में बताऊंगा क्योंकि वो थोड़ा डिटेल टॉपिक हो जाएगा। 52 वीक हाई और 52 वीक लो, एक पर्टिकुलर स्टॉक को पिछले एक साल में यानी पिछले 52 वीक्स में जो भी उसका मैक्सिमम प्राइस रहा होगा उसको 52 वीक हाई बोलते हैं। एंड सिमिलरली पिछले एक साल में जो भी उसका लोएस्ट प्राइस रहा होगा उसको 52 वीक लो बोलते हैं। आप ये डिफरेंस साइड में चार्ट के थ्रू भी समझ सकते हैं। All time high and all time low, ये काफ़ी सिमिलर है 52 वीक हाई एंड 52 वीक लो से। बस डिफरेंस ये है कि ऑल टाइम हाई का मतलब है कि जब से एक पर्टिकुलर स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट हुआ तब से लेकर आज तक उसका मैक्सिमम प्राइस क्या रहा। And similarly all time low का मतलब है कि जब से स्टॉक एक्सचेंज पर वो स्टॉक लिस्ट हुआ उसका जो भी लोएस्ट प्राइस होगा वो उसका ऑल टाइम लो प्राइस है। इस चार्ट में जैसे देख सकते हैं हम कि ये उस स्टॉक का ऑल टाइम लो प्राइस रहा होगा एंड ये ऑल टाइम हाई प्राइस है जब से स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट हुआ। लॉन्ग पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन का नाम आपने बहुत बार सुना होगा। लॉन्ग पोजीशन का मतलब होता है कि जब किसी ट्रेडर ने स्टॉक को बाई किया और वो एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि स्टॉक ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा। लॉन्ग पोजीशन को हम कैश मार्केट यानी सिंपली स्टॉक को खरीद कर भी कर सकते हैं या फिर डेरिवेटिव्स मार्केट में फ्यूचर एंड ऑप्शंस लेकर भी कर सकते हैं। अगर किसी ने लॉन्ग पोजीशन ली है तो वो प्रॉफिट तभी कमाएगा जब स्टॉक ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा एंड अगर स्टॉक नीचे की डायरेक्शन में गया तो उसको लॉस होगा। सिमिलरली शॉर्ट पोजीशन को समझना थोड़ा ट्रिकी है। शॉर्ट पोजीशन उसको बोलते हैं जब आप पहले शेयर्स को सेल कर दें एंड then बाद में उन शेयर्स को बाय करें। अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि आप शेयर्स पहले कैसे बेच सकते हैं अगर आपके पास ट्रेडिंग अकाउंट में वो स्टॉक है ही नहीं तो। तो दोस्तों देखिए, जब आप स्टॉक को शॉर्ट करते हैं तब आपका स्टॉक ब्रोकर आपके बिहाफ पर वो स्टॉक सेल कर देता है, क्योंकि उनके पास उस स्टॉक का काफ़ी सारा कलेक्शन होता है, क्योंकि उनके क्लाइंट्स बहुत सारे होते हैं। तो आप कैश मार्केट में इक्विटी और कैश मार्केट में शेयर्स का सेटलमेंट स्टॉक एक्सचेंजेस के पास at the end of trading day ही होता है, तो आप कैश मार्केट में केवल इंट्राडे में ही स्टॉक्स को शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक रिमाइंडर देना चाहूँगा कि अगर आप स्टॉक्स को कैश मार्केट में शॉर्ट कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप मार्केट क्लोज होने से पहले अपनी पोजीशंस क्लोज कर दें, एल्स एक्सचेंज आप पर हैवी फाइन इम्पोज कर सकता है। अपार्ट फ्रॉम इट, अगर आपको अपनी शॉर्ट पोजीशन कैरी फॉरवर्ड करनी है तो आप डेरिवेटिव्स मार्केट यानी फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ही कर सकते हैं, जिसकी डिटेल्स मैं अपने LIVE Trading Videos में देता रहता हूँ, तो आप उसको एक बार जाकर देख सकते हैं।
Squaring off position. Squaring off position उसको बोलते हैं आपकी जो भी एग्जिस्टिंग पोजीशंस हैं, आइदर लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन, उनसे एग्जिट कर देना स्क्वायरिंग ऑफ कहलाता है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप किसी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करते हैं देन वो एक नई पोजीशन नहीं क्रिएट करता। फॉर एग्जांपल, अगर आप एक स्टॉक पर लॉन्ग पोजीशन ले रखी है, यानी उस स्टॉक को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा, देन आफ्टर स्क्वायरिंग ऑफ आप अपने लॉन्ग पोजीशन से सिर्फ एग्जिट होते हैं एंड एक नई शॉर्ट पोजीशन नहीं बनती। इंट्राडे पोजीशन को समझना काफ़ी आसान है। अगर आप एक सिंगल ट्रेडिंग डे में आइदर बाइंग और सेलिंग ऑफ स्टॉक करते हैं एंड मार्केट क्लोज होने से पहले अपनी पोजीशंस को क्लोज कर देते हैं एंड आइदर प्रॉफिट या लॉस जो भी हो उसको बुक कर लेते हैं, देन उसको इंट्राडे पोजीशन कहते हैं। सिमिलरली अगर आप स्टॉक्स को खरीद कर कुछ दिन, कुछ वीक्स या इवन कुछ महीने भी होल्ड करते हैं, देन उसको लॉन्ग टर्म पोजीशन बोलते हैं। तो चलिए अब समझते हैं कि open, high, low and closing price क्या होता है। तो राइट साइड में जो पिक आप देख रहे हैं उसको हम जापानीज कैंडल स्टिक बोलते हैं। और अगर हम इस ग्रीन कैंडल को देखें तो ग्रीन कैंडल का मतलब है अगर हम किसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में देखें तो अगर फॉर एग्जांपल हम लेते हैं कि ये एक पर्टिकुलर डे का कैंडल है, देन उसमें हम ये कह सकते हैं कि स्टॉक यहाँ पर ओपन हुआ इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एंड क्लोज इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हुआ। उस पूरे दिन में उस स्टॉक का जो भी लोएस्ट पॉइंट रहा होगा वो इस पॉइंट से सिग्निफाई होता है एंड उस ट्रेडिंग डे में जो भी मैक्सिमम हाई पॉइंट रहा था वो इस पॉइंट से सिग्निफाई होता है। इन दोनों सिंगल लाइंस को हम विक्स बोलते हैं एंड ये कैंडल की मेन बॉडी है जिससे ओपन और क्लोज का हमें आइडिया लगता है। विक्स से हमें ये पता लगता है कि उस स्टॉक का उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट क्या रहा। सिमिलरली अगर हम रेड कैंडल की बात देखें तो ऑब्वियसली इसका ओपन प्राइस ऊपर रहता है एंड क्लोजिंग प्राइस नीचे रहता है एंड बाकी सब सेम है ग्रीन कैंडल के कंपैरिजन में कि विक का बॉटम मोस्ट पॉइंट है वो लोएस्ट पॉइंट है उस पूरे दिन में जब स्टॉक जहाँ पर ट्रेड हुआ एंड ये हाईएस्ट पॉइंट है। वॉल्यूम, किसी भी स्टॉक का बाइंग एंड सेलिंग कितना हुआ है उसको हम स्टॉक के वॉल्यूम चार्ट से देख सकते हैं। स्टॉक का एक पर्टिकुलर ट्रेडिंग डे में टोटल बाइंग और total selling transactions volume chart से इंडिकेट करता है एंड इसका यूज़ मोस्टली ट्रेडिंग में होता है। ये जो ग्रीन कैंडल सिग्निफाई हो रहे हैं कि बाइंग ट्रांजैक्शन ज़्यादा थे कंपैरेटिवली सेलिंग ट्रांजैक्शंस के कंपैरिजन में एंड सिमिलरली रेड कैंडल जहाँ जहाँ भी हैं वो सिग्निफाई कर रहे हैं कि सेलिंग ट्रांजैक्शन ज़्यादा थे कंपेयर टू बाइंग ट्रांजैक्शंस।
कैपिटल मार्केट्स टर्म का मतलब Stock Market ही होता है। इसके दो पार्ट्स होते हैं, primary market and secondary market. And इन दोनों टर्म्स का मतलब मैं ऑलरेडी प्रीवियस सेक्शन में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। Futures and options derivative markets का टर्म है। डेरिवेटिव्स को समझना अभी काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो सकता है क्योंकि डेरिवेटिव्स बहुत लंबा एंड डिटेल टॉपिक है। इसके लिए मैं अलग से बाद में एक वीडियो बनाऊंगा purely on derivatives market and उसको सीखकर आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं Stock Markets में। होलसेल डेट मार्केट को हम बॉन्ड मार्केट और मनी मार्केट के नाम से भी जानते हैं। ये as a stock market trader इतना रेलेवेंट नहीं है, बट स्टिल आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि इसके कंपोनेंट्स क्या हैं एंड बॉन्ड मार्केट्स के ट्रेंड्स को देखकर Stock Market में फ्यूचर प्रेडिक्शन कैसे करी जाती है। बॉन्ड मार्केट्स में mostly government bonds, public sector bonds and corporate bonds होते हैं, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। ज़्यादा डिटेल अबाउट बॉन्ड मार्केट्स मैं इस वीडियो में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये Basics of Stock Market की वीडियो है। बॉन्ड मार्केट्स या डेट मार्केट्स पे मैं फ्यूचर में कभी एक सेपरेट वीडियो डिटेल में बनाने का प्लान बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब हमने डिस्कस कर लिया कि मोस्ट यूज टर्मिनोलॉजीज और जार्गन्स कौन-कौन से होते हैं Stock Market में। अब काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है हमारा कि F I Is and D I Is क्यों Stock Market के किंग होते हैं और कैसे इनके मूवमेंट्स को समझकर अपने लिए Stock Market में फ्यूचर प्रेडिक्शंस करी जा सकती है। तो एक ऑब्वियस सी बात है Stock Market में कि हर एक मार्केट पार्टिसिपेंट का केवल सिंगल ऑब्जेक्टिव होता है, that is to make money. Stock Market में यूजुअली 95% लोगों का पैसा, जिसमें के मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर्स होते हैं, 5% लोगों के पास जाता है, जिसमें से mostly F I Is, D I Is and कुछ एच एन आई इन्वेस्टर्स होते हैं। Money in stock market is often made at the cost of others, यानी Stock Market में एक प्लेयर कमाता है तो दूसरा प्लेयर गंवाता है। इस फिनोमेना को हम इकोनॉमिक्स में ज़ीरो सम गेम बोलते हैं, दैट इज़ एक प्लेयर की जीत दूसरे प्लेयर की हार पर डिपेंडेंट है। तो क्या सारे मार्केट ज़ीरो सम गेम है? The answer is no. Stock Market में केवल जो डेरिवेटिव्स पार्ट है, यानी फ्यूचर्स एंड ऑप्शन वाला पार्ट, केवल वो ज़ीरो सम गेम है, एंड जो इक्विटी और कैश मार्केट वाला पार्ट है वो नॉन ज़ीरो सम गेम है। यानी कैश मार्केट में अगर कंपनीज अच्छा प्रॉफिट्स कमाती हैं, then over the long period of time उसके शेयर होल्डर्स के लिए वेल्थ जनरेशन होता है। इससे सबके लिए विन विन सिचुएशन होती है, इन्वेस्टर्स भी पैसा कमाते हैं एंड कंपनी के शेयर होल्डर्स भी पैसा कमाते हैं। तो F I Is and D I Is के पास इतना पैसा है कि वो मार्केट की डायरेक्शन फ्रीक्वेंटली चेंज कर सकते हैं। Retail traders like you and me can only try to predict कि बड़े प्लेयर्स जैसे F I Is and D I Is क्या कर रहे हैं। Also F I Is and D I Is mostly opposite direction में बाय एंड सेल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप गिवन डेटा देखें तो आपको पता लगेगा कि जब एफ आई आईज बाय कर रहे होंगे तब डी आई आईज सेल कर रहे होते हैं। और ये ट्रेंड वैलिड है on a single day, week और even on a yearly data.
Opposite nature of FIIs and DIIs से फ़ायदा ये होता है कि मार्केट में एक बैलेंस बना रहता है एंड स्टॉक्स किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहुत ज़्यादा नहीं जाते, आइदर ऊपर या नीचे। Also FIIs and DIIs का data at the end of trading day he available होता है। एल्स अगर लाइव मार्केट में पता चल जाए कि उस दिन FIIs and DIIs क्या बाय एंड सेल करने वाले हैं, तो कोई भी Stock Market में पैसा कमाने लगेगा। Hence as a retail trader हम केवल प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि बड़े प्लेयर्स क्या करने वाले हैं Stock Markets में। चलिए हमने ये तो डिस्कस कर लिया कि FIIs and DII stock market के किंग क्यों हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि सेबी क्या है एंड उसका Stock Market में क्या रोल है। सेबी का full form Securities and Exchange Board of India है एंड ये मार्केट की हर एक छोटी बड़ी मूवमेंट पर स्ट्रिक्ट नज़र रखते हैं सो that कोई भी इलीगल एक्टिविटी Stock Markets में ना हो एंड इन्वेस्टर्स का पैसा सेफ रहे। सेबी की स्थापना 1988 में हुई थी एंड इनिशियली सेबी के पास कोई भी रेगुलेटरी पावर नहीं थी Stock Market में। इसी सिस्टम के फ्लॉ को मिसयूज़ करके काफ़ी लोगों ने Stock Market में मल्टीपल स्कैम्स किए, जैसे 1992 का हर्षद मेहता स्कैम, एंड इस पर काफ़ी सारी मूवीज़ और टीवी सीरीज़ भी बन गई हैं। फाइनली 1992 में सेबी को रेगुलेटरी पावर्स मिली एंड then सेबी ने लॉज बनाए जिससे इन्वेस्टर्स का वेल्थ प्रोटेक्टेड रहे Stock Market में। सेबी के डिफरेंट रोल्स एंड पावर्स उसकी वेबसाइट के लीगल फ्रेमवर्क सेक्शन में मेंशन किए हुए हैं। कुछ रोल्स सेबी के जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं वो हैं कि स्टॉक एक्सचेंजेस जैसे एनएसई एंड बीएसई अपना बिजनेस सही से करें, स्टॉक ब्रोकर्स अपना बिजनेस सही से करें, कोई भी मार्केट पार्टिसिपेंट इलीगल एक्टिविटी ना करे Stock Market में, कॉर्पोरेट जो काफ़ी बड़े हैं वो अनड्यू एडवांटेज ना ले Stock Markets का, जैसे कि सत्यम कंप्यूटर्स के केस में हुआ था, मार्केट्स में स्टॉक मैनिपुलेशन ना हो एंड स्मॉल रिटेल इन्वेस्टर्स का पैसा किसी भी इलीगल एक्टिविटी और स्कैम से प्रोटेक्टेड रहे। चलिए अब डिस्कस करते हैं कि Stock Market इंडेक्स क्या होता है। इंडियन Stock Market में दो मेजर इंडेक्स हैं, निफ्टी 50 एंड सेंसेक्स। निफ्टी 50 में टोटल 50 स्टॉक्स हैं फ्रॉम डिफरेंट सेक्टर्स जैसे banking, auto, IT, metal etcetera. Similarly Sensex में टोटल 30 स्टॉक्स हैं फ्रॉम डिफरेंट सेक्टर्स। तो अब समझते हैं कि इंडेक्स का फ़ायदा क्या-क्या होता है। सबसे पहले तो इंडेक्स हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है अबाउट ओवरऑल मार्केट सेंटिमेंट के बारे में। हर एक डिफरेंट स्टॉक को ट्रैक करना मुश्किल होता है एंड अगर इंडेक्स ना हो तो हमें पता नहीं चलेगा कि ओवरऑल मार्केट एक पर्टिकुलर डे या फिर एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर कैसा रहा।
दूसरा फ़ायदा ये होता है कि इंडेक्स से हमें अपनी Stock Market परफॉर्मेंस बेंचमार्क करने में हेल्प होती है। जो भी हमारे म्यूचुअल फंड मैनेजर्स या फिर प्राइवेट पोर्टफोलियो मैनेजर्स या फिर अगर आप अपना खुद का पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं तो आपको इंडेक्स एक बेंचमार्क प्रोवाइड करता है, जिससे आप अपनी परफॉर्मेंस इंडेक्स के परफॉर्मेंस के कंपैरिजन में रिलेटिवली मेजर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर पिछले तीन महीने में निफ्टी चार परसेंट ऊपर रहा एंड अगर किसी म्यूचुअल फंड मैनेजर ने उसी थ्री मंथ्स में सात परसेंट रिटर्न दिया तो उस म्यूचुअल फंड मैनेजर की परफॉर्मेंस इंडेक्स के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी थी। तीसरा फ़ायदा इंडेक्स का ये होता है कि आप इंडेक्स में फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं। India में केवल निफ्टी फिफ्टी में फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग हो सकती है एंड सेंसेक्स में फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस अलाउड नहीं है। ये इंडेक्स ट्रेडिंग कैसे होती है एंड इसको कैसे करना चाहिए, इसके लिए बाद में मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा क्योंकि वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। चौथा फ़ायदा इंडेक्स होने का ये होता है कि दोनों निफ्टी एंड सेंसेक्स एक डाइवर्सिफाइड इंडेक्स हैं जिसमें हर सेक्टर से कुछ-कुछ स्टॉक्स प्रेजेंट हैं। तो एक शॉर्टकट ये है कि अगर आपको Finance में पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की नॉलेज नहीं है तो आप निफ्टी के ऑल फिफ्टी स्टॉक में से या फिर अगर सारे स्टॉक्स में पैसा नहीं लगाने तो निफ्टी में प्रेजेंट हर सेक्टर के दो से तीन स्टॉक लेकर आप थोड़ा-थोड़ा पैसा उनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस शॉर्टकट तरीके से आपका एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बना रहेगा एंड अगर कोई एक सेक्टर स्पेसिफिक बैड न्यूज़ आती है तब भी आपका पोर्टफोलियो हेज रहेगा एंड ज़्यादा नीचे नहीं गिरेगा। फॉर एग्जांपल, अगर कोई बैड न्यूज़ ऑटो सेक्टर में आती है तो केवल ऑटो स्टॉक्स डाउन होंगे एंड अगर आपने बैंकिंग, आईटी, मेटल सेक्टर में भी पैसा लगा रखा है तो आपके पोर्टफोलियो पर ज़्यादा बैड इफेक्ट नहीं पड़ेगा। चलिए अब हमने इंडेक्स से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ये समझ लिए हैं। अब हम समझते हैं कि इंडेक्स बनता कैसे है। तो इंडेक्स जैसे निफ्टी एंड सेंसेक्स हैं, इसमें सबसे पहले लिस्ट बनाई जाती है सारे स्टॉक्स जो उस पर्टिकुलर एक्सचेंज पर पब्लिकली लिस्टेड हैं। देन हर स्टॉक को एक वेटेज दिया जाता है एंड देन टॉप फिफ्टी कंपनीज को निफ्टी में इंक्लूड किया जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर रिलायंस का वेटेज निफ्टी में फोर्टीन परसेंट है तो हम बोल सकते हैं कि रिलायंस का मूवमेंट निफ्टी के मूवमेंट में फोर्टीन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है। डिफरेंट स्टॉक्स की वेटेज निफ्टी में कितनी है ये आप राइट साइड में गिवन पिक्चर में भी देख सकते हैं। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये एक पर्टिकुलर स्टॉक की वेटेज इन निफ्टी कैसे डिटरमाइन करते हैं, तो इसका आंसर है उस पर्टिकुलर स्टॉक का फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन। अब सुनने में तो ये वर्ड काफ़ी कॉम्प्लेक्स लगता है, बट एक्चुअल में बहुत ईजी है। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो मान लीजिए कि रिलायंस के total shares in stock market सौ हैं एंड उसका करंट स्टॉक प्राइस दो हज़ार है।
तो रिलायंस की मार्केट कैपिटलाइजेशन होगी उसके total number of shares in market multiplied by current share price, जो कि हंड्रेड इंटू टू थाउजेंड होगा, यानी दो लाख। एक्चुअल मार्केट में रिलायंस के टोटल शेयर्स लाखों में हैं और ये अजम्पशन केवल सिंप्लिसिटी के लिए लिया गया था। तो फाइनली हमें पता चल गया कि मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे निकालते हैं, बट ये फ्री फ्लोट का क्या मतलब है? तो फ्री फ्लोट का मतलब है कि depending upon current stock price एक पर्टिकुलर स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन कभी भी चेंज होता रहेगा, क्योंकि ट्रेडिंग के वक्त स्टॉक प्राइस कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है। तो निफ्टी में टॉप 50 मार्केट कैपिटलाइजेशन वाले companies in the entire stock market होते हैं, एंड अगर कोई ऐसा स्टॉक है जो टॉप 50 से नीचे चला गया, देन वो स्टॉक निफ्टी से बाहर निकाल दिया जाता है and vice versa. For example, कुछ महीने पहले H D F C life Nifty में इंक्लूड हो गया था एंड वेदांता निफ्टी के बाहर चली गई थी बिकॉज उसका शेयर प्राइस काफ़ी ज़्यादा गिर गया था। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी सारे सेक्टर स्पेसिफिक इंडेक्सेस होते हैं, जैसे कि bank Nifty, Nifty IT etcetera, जो केवल उस पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं कि Stock Market में कितने टाइप्स ऑफ ट्रेडर्स होते हैं एंड उनका ट्रेडिंग स्टाइल कैसा रहता है। सबसे पहले आते हैं day traders. Day traders trading day की स्टार्टिंग में 9:15 AM से अपने ऑर्डर्स डालना शुरू करते हैं एंड मार्केट क्लोज होने से पहले अपने सारे ट्रेड्स क्लोज कर देते हैं एंड जो भी प्रॉफिट या लॉस होता है वो बुक कर लेते हैं। डे ट्रेडर्स अपनी पोजीशन नेक्स्ट डे के लिए कैरी फॉरवर्ड नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें ओवरनाइट रिस्क नहीं लेना होता। फॉर एग्जाम्पल, अगर रात को कोई नेगेटिव न्यूज़ आ जाती है देन मार्केट अगले दिन नेगेटिवली रिएक्ट कर सकता है। डे ट्रेडर्स यूजुअली एक से लेकर पाँच से छः ट्रेड्स लेते हैं एंड यूजुअली लेवरेज पर ट्रेड्स लेते हैं डिपेंडिंग ऑन कि मार्केट कंडीशंस कैसा है उस पर्टिकुलर दिन में। डे ट्रेडर्स हमेशा फिक्स स्टॉप लॉस लगाकर ही ट्रेड्स लेते हैं एंड यूजुअली उनका रिस्क वन से टू परसेंट तक होता है एक पर्टिकुलर ट्रेड में। Day traders usually full time professional traders होते हैं जो किसी बड़े इंस्टीट्यूशन या बैंक्स के लिए ट्रेड करते हैं क्योंकि उनको नंबर ऑफ ऑर्डर्स और जो अमाउंट ऑफ मनी काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। Individual full time day traders भी होते हैं बट उनकी क्वांटिटी काफ़ी कम होती है। नेक्स्ट हम आते हैं स्कैल्पर्स और also known as high frequency traders. Scalpers किसी भी ट्रेड में काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में एंटर करते हैं एंड मैक्सिमम केसेस में स्कैल्पर्स लेवरेज लेकर एक ट्रेड में एंटर करके थोड़े से टाइम बाद ट्रेड एग्जिट कर देते हैं। इससे स्कैल्पर्स को छोटा बट जल्दी प्रॉफिट मिलता है एंड स्कैल्पर्स एक दिन में काफ़ी सारे ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देखते हैं जिससे वो हाई क्वांटिटी में एंटर करके जल्दी से एग्जिट कर दें।
बट ऑन एवरेज स्कैल्पर्स की probability of consistently making profit काफ़ी लो रहती है, क्योंकि काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि ट्रेड उनकी ऑपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है। स्कैल्पर्स जल्दी से एक ट्रेड से एग्जिट कर देते हैं अगर वो उनकी एक्सपेक्टेड डायरेक्शन में नहीं चल रहा तो। ऑब्वियसली स्कैल्पर्स हमेशा एक फिक्स स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड में एंटर करते हैं and according to the risk capacity अगर वो ट्रेड नहीं चला तो वो अपना लॉस बुक करके निकल जाते हैं। स्कैल्पर्स की probability of success over the long period of time कम रहती है एंड कम इसलिए रहती है क्योंकि वो बहुत ही स्मॉल टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हैं। इतने स्मॉल टाइम फ्रेम में मिनट बाय मिनट मार्केट को प्रेडिक्ट कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि स्विंग ट्रेडर्स कौन होते हैं एंड उनका ट्रेडिंग स्टाइल कैसा रहता है। स्विंग ट्रेडर्स किसी भी ट्रेड को थोड़े लंबे टाइम तक होल्ड करते हैं, जिससे उनकी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस एक पर्टिकुलर ट्रेड में काफ़ी बढ़ जाती है। Swing traders usually at least दो से तीन दिन से लेकर एक से दो हफ्ते तक एक ट्रेड को होल्ड करते हैं एंड किसी भी स्टॉक का पूरा मूव कैप्चर करते हैं। Swing trader slightly more risk लेते हैं अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने के लिए, क्योंकि ऐसी भी प्रोबेबिलिटी हो सकती है जब स्टॉक ऑपोजिट डायरेक्शन में थोड़ा सा मूव करके ट्रेडर की एक्सपेक्टेड डायरेक्शन में मूव करे। Hence on average swing trading से मैक्सिमम चांसेस ऑफ प्रॉफिट होते हैं on average for any trader. तो दोस्तों, हमने ये समझ लिया कि ट्रेडर्स कितने टाइप के होते हैं। अब हम समझते हैं कि इन्वेस्टर्स कितने टाइप के होते हैं एंड उनका इन्वेस्टिंग स्टाइल कैसा रहता है। तो सबसे पहले जानते हैं ग्रोथ इन्वेस्टर्स और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के बारे में। ग्रोथ इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं उन कंपनीज में जो after research and analysis expected होती हैं कि ग्रो करेंगी एंड इन्वेस्टर्स यूजुअली ऐसी कंपनीज के स्टॉक्स तीन से पाँच साल तक होल्ड करते हैं। ग्रोथ इन्वेस्टर्स ऐसी कंपनीज ढूंढते हैं जो अगले कुछ सालों में या तो इमर्जिंग मार्केट सिनेरियो की वजह से एक्सपेक्टेड हैं कि बढ़ेंगी या फिर मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स उस पर्टिकुलर कंपनी या इंडस्ट्री के काफ़ी फेवरेबल होने की वजह से काफ़ी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिल सकता है। कुछ एग्जांपल्स ग्रोथ कंपनीज के हैं इन्फोसिस, टीसीएस या एचयूएल में इन्वेस्ट करना इन द अर्ली टू थाउजेंड्स। अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करूँ तो कंपनीज जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मैन्युफैक्चरिंग या टेस्टिंग में इन्वॉल्व हैं, उनका ग्रोथ पोटेंशियल इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा है India में। यूएस के कॉन्टेक्स्ट में भी अगर हम देखें तो टेस्ला कंपनी के शेयर प्राइस भी पाँच से छः गुना हो गए in a single year in 2020। India में कुछ फेमस ग्रोथ इन्वेस्टर्स की बात करें तो राकेश झुनझुनवाला काफ़ी बड़े एंड फेमस ग्रोथ इन्वेस्टर हैं।
अब हम नेक्स्ट बात करते हैं वैल्यू इन्वेस्टर्स की, कि उनका इन्वेस्टिंग स्टाइल कैसा रहता है। So guys, value investors invest करते हैं कंपनीज में जिनका फंडामेंटल वैल्यू बहुत ही स्ट्रांग होता है एंड जिन कंपनीज के fundamentals even worst market condition में भी कभी भी ख़राब नहीं होते एंड वो बीच बीच में Stock Market में आए तूफान को भी ईजिली झेल जाते हैं। वैल्यू इन्वेस्टर्स इन्वेस्टमेंट करने के बाद उन स्टॉक्स को होल्ड करते हैं काफ़ी लंबे समय तक irrespective of the market scenario. एक परफेक्ट टाइम वैल्यू स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने का वो है जब ओवरऑल मार्केट सेंटिमेंट काफ़ी डाउन हो, जिससे वैल्यू स्टॉक के प्राइसेस भी काफ़ी चीप रेट पर मिल जाएं। एक perfect stock from value investing point of view से है आईटीसी एंड इसमें इन्वेस्ट करने का परफेक्ट टाइम कोविड नाइन्टीन में हुए Stock Market क्रैश में था। कुछ famous value investors across the world हैं जैसे Warren Buffett, Charlie Munger, Peter Lynch, जिन्होंने इतने सालों में वैल्यू इन्वेस्टिंग करके अपनी वेल्थ बिलियंस ऑफ डॉलर्स तक पहुंचा दी। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बिगेस्ट वैल्यू इन्वेस्टर हैं राधा कृष्णा दमानी। इन्हें डी मार्ट के फाउंडर के नाम से भी जाना जाता है एंड करंटली ये India के सेकंड रिचेस्ट पर्सन हैं आफ्टर मुकेश अंबानी। तो दोस्तों, इस स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा कि आईपीओ क्या होता है एंड क्यों आपको आईपीओ में इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं एंड आईपीओ को समझने की कोशिश करते हैं। आईपीओ एक ऐसा प्रोसेस है जिससे एक प्राइवेट कंपनी अपने शेयर्स को स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करके अपने कुछ शेयर्स पब्लिक करती है। बट काफ़ी सारी कंपनीज ऐसा क्यों करती हैं एंड उनका अल्टीमेट गोल अपनी कंपनी को प्राइवेट से पब्लिक करना क्यों रहता है। सो आईपीओ के करने के काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। तो अज्यूम करते हैं कि एक प्राइवेट कंपनी या कोई स्टार्टअप है और वो कंपनी पिछले कुछ टाइम से अच्छा परफॉर्म कर रही थी एंड जिसकी वजह से venture capital firms and angel investor ने उस कंपनी में कुछ पैसा लगाया। बट now अब कंपनी चाहती है कि वो अपने ऑपरेशंस और एक्सपैंड करे और उसको इस काम के लिए पैसा रेज करना है। तो ये स्टार्टअप या प्राइवेट कंपनी एक लिमिट तक ही venture capital firms and angel investors से पैसा रेज कर सकती है। एंड अगर हम वेंचर कैपिटल फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनका मेन पर्पस स्टार्टअप में इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमाना होता है। तो एक स्टार्टअप पैसे कैसे कमाएगा? जब वो काफ़ी अच्छा बिजनेस करने लगे एंड शो करे कि वो फ्यूचर में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट्स ला कर देगी। इससे कंपनी जब पब्लिकली लिस्ट होती है देन उस कंपनी में पब्लिक इन्वेस्टर्स काफ़ी पैसा लगाते हैं एंड स्टॉक प्राइस काफ़ी ऊपर तक चला जाता है। जो वेंचर कैपिटल फर्म्स ने इनिशियली स्टार्टअप में पैसा लगाकर इन्वेस्ट किया था, वो स्टार्टअप के लिस्ट होने के बाद काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट के साथ स्टार्टअप से एग्जिट कर देती हैं। तो दोस्तों, ये था किसी भी कंपनी का आईपीओ करने का रीज़न।
अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्यों आपको कभी भी आईपीओ में इन्वेस्टिंग के पर्पस से कभी नहीं करना चाहिए। तो इसका सिंपल सा रीज़न है कि आईपीओ मैक्सिमम केसेस में जो उसकी एक्चुअल स्टॉक वैल्यूएशन होनी चाहिए, उससे कई ज़्यादा प्रीमियम पर लिस्ट होती है एंड कुछ टाइम बाद उस कंपनी का स्टॉक प्राइस उसकी आईपीओ की लिस्टिंग प्राइस के भी नीचे चला जाता है एंड काफ़ी टाइम तक लिस्टिंग प्राइस के नीचे ही ट्रेड करता रहता है। अब कोई भी कंपनी जो आईपीओ के थ्रू लिस्ट हुई है, उसका चार्ट उठाकर देख लीजिए एंड आपको रियलाइज़ होगा कि ऑलमोस्ट हर कंपनी काफ़ी प्रीमियम पर लिस्ट होती है। इंडियन Stock Market के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो 2019 के सबसे hit IPO Ujjivan finance bank आज भी अपने लिस्टिंग प्राइस से नीचे ट्रेड कर रहा है, इवन जब currently stock market all time high पर है। तो एक स्मार्ट वे क्या है आईपीओ में पैसा लगाने का? तो दोस्तों, एक स्मार्ट वे आईपीओ में पैसा लगाने का ये है कि आप आईपीओ केवल लिस्टिंग डे गेन के पर्पस के लिए लें। अब यहाँ पर यह समझने की कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम केसेस में आईपीओ को एक प्रीमियम पर लिस्ट क्यों करवाया जाता है। तो दोस्तों, एक आईपीओ में हर सेक्शन के इन्वेस्टर्स के लिए कितने शेयर्स अलॉट हुए हैं वो आईपीओ के रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस, जो कि किसी भी कंपनी को सेबी में देनी होती है बिफोर आईपीओ, उसमें उसकी सारी डिटेल्स होती हैं। आईपीओ में हर सेक्शन जैसे retail investors, HNI, QIBs etcetera, इनके लिए एक फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ शेयर्स ही अलॉट होते हैं। एंड हमारे जो एचएनआई इन्वेस्टर्स होते हैं उनको एक एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना पड़ता है आईपीओ प्रोसेस के शेयर्स लेने के लिए, इवन if उनको एक ही लॉट क्यों ना मिले। तो उनको प्रॉफिट हो पाए आईपीओ से, उसके लिए आईपीओ का प्रीमियम पर लिस्ट होना काफ़ी ज़रूरी है। एंड इसी रीज़न की वजह से HNI investors and other QIBs जिनके पास काफ़ी सारा पैसा है, वो कंपनी का आईपीओ होने से पहले उसका ग्रे मार्केट प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देते हैं, जिससे आईपीओ काफ़ी प्रीमियम पर लिस्ट होता है। तो अल्टीमेटली अगर आप आईपीओ को लिस्टिंग डे गेन्स के नज़रिए से देखें तो वो एक जैकपॉट के समान है, क्योंकि अगर आपको आईपीओ के शेयर लॉट मिल गए तब आप एक ही दिन में अपना पैसा डबल एंड कुछ केसेस में ट्रिपल भी कर सकते हैं। अगर आपको आईपीओ का लॉट नहीं मिले तो आपका पूरा पैसा तीन से चार दिन में वापस आ जाता है एंड कोई चार्ज भी नहीं कटता। इनफैक्ट ये लॉटरी टिकट लेने से भी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि लॉटरी में एटलीस्ट आपको जो लॉटरी का टिकट लेते हैं वहाँ आपको थोड़े से पैसे देने पड़ते हैं, बट आईपीओ में कोई भी एंट्री फी नहीं होती। तो गाइज, ये था हमारा आईपीओ का बेसिक सा डिस्कशन। आईपीओ के काफ़ी डिटेल प्रोसेसेस हैं जिसके रिगार्डिंग इन डेप्थ वीडियो मैं फ्यूचर में बनाने का प्लान कर रहा हूँ। तो गाइज, आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।
तो दोस्तों, यहाँ मैं आपके साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन शेयर करूँगा एंड आपको बताऊँगा कि क्यों आपको ब्लाइंडली राकेश झुनझुनवाला जैसे एच एन आई इन्वेस्टर्स के शेयर कभी नहीं खरीदने चाहिए। तो अगर आप राइट साइड में पिक में देखें तो ये राकेश झुनझुनवाला के स्टॉक्स का पोर्टफोलियो है। ऑल्दो ये एक साल पुराना है बट स्टिल इसमें से काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशंस देखने को मिल सकती हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो टाइटन स्टॉक को छोड़ करके इस पोर्टफोलियो में कोई भी लार्ज कैप स्टॉक नहीं है। अगर हम 2019 की बात करें तो उस साल बैंक स्टॉक्स जैसे HDFC bank, ICICI bank and बाकी बड़े स्टॉक्स जैसे रिलायंस, टीसीएस, इन्फोसिस ने काफ़ी ज़्यादा गेंस दिया था। बट इनमें से कोई भी स्टॉक या कोई भी और लार्ज कैप स्टॉक इनके पोर्टफोलियो में नहीं है एंड केवल स्मॉल और मिड कैप स्टॉक्स हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि small cap and mid cap companies की overall market capital market capital के बारे में मैंने स्टॉक इंडेक्स वाले सेक्शन में बताया था। तो ओवरऑल मार्केट कैपिटल बहुत कम होता है एंड बड़े ultra high net worth investors जैसे राकेश झुनझुनवाला या और भी बहुत सारे एच एन आईज लार्ज क्वांटिटी में शेयर्स खरीद लेते हैं एंड then अपना पोर्टफोलियो किसी न्यूज़ एजेंसी या किसी वेबसाइट के थ्रू पब्लिक कर देते हैं। अब रिटेल इन्वेस्टर्स को लगता है कि क्योंकि राकेश झुनझुनवाला ने इतना सारा पैसा Stock Market से कमाया है, देन उनके इन्वेस्ट किए हुए स्टॉक्स हमेशा ऊपर ही जाएँगे। इससे रिटेल इन्वेस्टर्स काफ़ी हाई प्राइस पर स्टॉक को खरीद लेते हैं एंड देन कुछ टाइम बाद H N I investors in stock से एग्जिट करके अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं एंड रिटेल पब्लिक काफ़ी टाइम के लिए उस पर्टिकुलर स्टॉक में फंस जाती है। ये strategy pump and dump strategy कहलाती है एंड ये sort of indirect market manipulation होता है क्योंकि small cap and mid cap stocks का वॉल्यूम मैनिपुलेट करना काफ़ी ईजी होता है इन बड़े ultra high net worth investors के लिए। तो अगर आपको स्टॉक वैल्यूएशन कैसे करते हैं इसकी नॉलेज नहीं है, देन आपको मिड कैप और स्पेशली स्मॉल कैप कंपनीज में आँख बंद करके एच एन आई इन्वेस्टर्स के स्टॉक में पैसा नहीं लगाना चाहिए। आप स्टॉक वैल्यूएशन सीखिए एंड समझिए, देन उसके बाद ही लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए small cap and mid cap stocks में पैसा लगाइए, एल्स आप उन स्टॉक्स में बुरी तरह फंस सकते हैं एंड आपका काफ़ी लॉस हो सकता है Stock Market में। तो दोस्तों, basics of stock market lecture one में हम इतना ही कवर करेंगे। मैं आगे भी लेक्चर्स लेकर आऊँगा Stock Market के ऊपर, जिससे आपको कंप्लीट नॉलेज हो Stock Market के बारे में एंड आप Stock Market में गलतियाँ कम से कम करें एंड अपने पैसे को अच्छी जगह इन्वेस्ट करके अच्छे रिटर्न्स कमाएँ।
दोस्तों, अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया है यहाँ तक तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। काफ़ी सारे लोग आपको यही सब बताने के बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं, बट ये वीडियो एंड आगे आने वाली सारी वीडियोस बिल्कुल फ्री रहेंगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोग स्मार्टली डिसीजन ले सकें Stock Market में इन्वेस्ट करते टाइम। तो अभी के लिए thank you very much and आपसे मेरी मुलाकात फिर से अगले वीडियो में होगी। तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।